नमस्कार साथियों, स्वागत और अभिनंदन आप सभी का। सबसे पहले तो आप सभी को बुद्ध पूर्णिमा की हार्दिक शुभकामनाएँ। और आज जो हमारी चर्चा रहेगी, आज जो हमारा बिंदु रहेगा वो रहेगा भगवान बुद्ध के बारे में। वैसे भगवान बुद्ध, गौतम बुद्ध और उनसे ही रिलेटेड बौद्ध धर्म के बारे में आपके एग्जाम के अंदर बौद्ध धर्म से रिलेटेड एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आता है। अब चाहे वो बौद्ध संगीति से आ जाए या फिर गौतम बुद्ध के जीवन परिचय से आ जाए या फिर कहीं और से अन्य फैक्ट या उनके शिष्यों से। साथियों, आज बुद्ध पूर्णिमा क्यों मनाई जाती है? बुद्ध पूर्णिमा मनाई जाती है वैशाख पूर्णिमा को। क्यों? क्योंकि भगवान जो बुद्ध हैं, एक संयोगी समझ लीजिए कि उनका जन्म भी वैशाख पूर्णिमा को हुआ था, उनको महाज्ञान की प्राप्ति भी वैशाख पूर्णिमा को हुई और उनकी मृत्यु भी वैशाख पूर्णिमा को हुई। इसीलिए हम वैशाख पूर्णिमा को मनाते हैं बुद्ध पूर्णिमा के। आइए पूरी कहानी जानते हैं गौतम बुद्ध की। आपके एग्जाम के लिए एक एक बात वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। देखिए, सबसे पहले भगवान गौतम बुद्ध, इनका उपनाम क्या है? याद रखिएगा, इन्हें कहा जाता है लाइट ऑफ एशिया, मतलब एशिया का ज्योतिपुंज। कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि लाइट ऑफ एशिया किन्हें कहा जाता है? गौतम बुद्ध। इनके अलावा इन्हें कहा जाता है सांख्य मुनि, क्योंकि ये स्वयं सांख्य वंश के थे, इसीलिए इन्हें क्या कहा गया? सांख्य मुनि। इन्हें कहा गया है तथागत। क्या कहा गया है? तथागत। तो ये तीन तो इनके उपनाम याद रखेंगे। दूसरा है वो है गौतम बुद्ध के बचपन का नाम। तो याद रखिएगा, बचपन का नाम होता है सिद्धार्थ। इनका जन्म कब हुआ? तो पाँच बीसी के अंदर नेपाल के कपिल वस्तु के लुम्बिनी गांव में हुआ था, वैशाख पूर्णिमा के दिन। ये पूरे डाटा इंपॉर्टेंट। पाँच सौ तिरसठ बीसी, बीसी का मतलब है बिफोर क्राइस्ट, ईसा पूर्वी, वैशाख पूर्णिमा के दिन। और कहां पर हुआ? तो नेपाल के कपिल वस्तु के लुम्बिनी गांव में। ये तो है इनका सामान्य सा उपनाम, बचपन का नाम और जन्म। आइए इनके बारे में और जानते हैं पूरा जीवन परिचय। पूछा जाए आपको कि गौतम बुद्ध के पिता का नाम क्या है, तो याद रखिएगा शुद्धोधन, जो स्वयं सांख्य वंश के राजा हुआ करते थे, याद रखिएगा। इनके माताजी का नाम क्या है? तो महामाया। ये किस वंश की थी? तो याद रखिए कोलीय वंश की। कहते हैं कि जब गौतम बुद्ध यानी सिद्धार्थ का जन्म हुए अभी सात ही दिन हुए थे, तब तक इनकी माता की क्या हो गई थी? मृत्यु हुई। और कहते हैं कि जब गौतम बुद्ध का जन्म हुआ तो इनके पिता जो थे शुद्धोधन, उन्होंने बड़े-बड़े ज्योतिषियों को बुलाया और कहा कि ये जो मेरा पुत्र है आगे चलकर क्या बनेगा। तो ज्योतिषियों ने कहा कि दो संभावना है, या तो गौतम बुद्ध आगे चलकर सबसे बड़े चक्रवर्ती सम्राट बनेंगे या फिर सबसे बड़े बौद्ध भिक्षुक बनेंगे। तो उस समय शुद्धोधन थोड़ा चिंतित हो गए, क्योंकि एक राजा ये नहीं चाहेगा कि उसका पुत्र भिक्षुक बने। इसीलिए कहते हैं कि बचपन के अंदर ही उसका पालन पोषण इस ढंग से किया जा रहा था कि गौतम बुद्ध यानी कि जो सिद्धार्थ है उनको कभी भी उस दिशा की ओर नहीं मोड़ा जाए जहाँ पर वो एक भिक्षुक बने। तो कहते हैं कि जब इनकी माता की मृत्यु हुई तो कहते हैं कि शुद्धोधन ने माँ की कमी महसूस ना हो, इसीलिए गौतम बुद्ध की ही जो मौसी थी उसी से पुण्य शादी की और वही गौतम बुद्ध की क्या बनी थी, सौतेली माँ। तो आपको पूछ लेता है कि गौतम बुद्ध के पिता का नाम है शुद्धोधन, माता का नाम है महामाया और सौतेली माँ का नाम क्या है, तो प्रजापति गौतमी। आगे चलकर गौतम बुद्ध की यही बनेगी प्रथम महिला शिष्या, नाम होगा महाप्रजापति गौतमी। आगे चलकर शुद्धोधन ने जल्दी ही सिद्धार्थ का विवाह कर दिया। कहते हैं कि जब गौतम बुद्ध की आयु 16 वर्ष की थी उस समय इनका विवाह कर दिया गया। इनकी पत्नी का नाम था यशोधरा और जल्दी एक पुत्र भी हुआ जिसका नाम था राहुल। राहुल का अर्थ है एक और बंधन, मतलब धीरे धीरे सिद्धार्थ यानी कि जो गौतम बुद्ध थे वो धीरे धीरे जीवन के इस बंधनों में बंधते जा रहे थे, पत्नी, पुत्र। लेकिन आगे चलकर कहते हैं कि एक समय ऐसा आया कि गौतम बुद्ध ने यानी सिद्धार्थ ने अपने पिता शुद्धोधन को यह कहा कि पिताजी, ये जो हमारा साम्राज्य है कपिल वस्तु, मैं इसकी शेयर करना चाहता हूँ, मैं देखना चाहता हूँ कि हमारा जो साम्राज्य है वो कितना है। तो उस समय शुद्धोधन भी निश्चित हो गए थे, क्योंकि अब गौतम बुद्ध इतने संबंधों से जुड़ गए हैं कि वो भिक्षुक वाली वो सोच ही नहीं सकते। लेकिन कहते हैं कि समय को कुछ और ही मंजूर था। एक बार गौतम बुद्ध की इच्छा हुई कि चलो कपिल वस्तु की शेर के लिए जाते हैं, तो उन्होंने अपने सारथी जिसका नाम था चन्ना को आवाज दी कि हमारा कंथक लाया जाए। आपको पूछा जाए गौतम बुद्ध के सारथी का नाम क्या है, चन्ना, और घोड़े का नाम क्या है, तो याद रखिएगा कंथक। इस घोड़े के माध्यम से कपिल वस्तु की शेर के लिए निकले तो कहते हैं कि गौतम बुद्ध का हृदय परिवर्तन हो गया। अब वो हृदय परिवर्तन किनसे हुआ, तो चार दृश्यों से। एग्जामिनर ने कई बार पूछ रखे हैं, गौतम बुद्ध के हृदय परिवर्तन का कारण चार दृश्यों का सही क्रम है, तो ये बिल्कुल सही सीक्वेंस में लिखा हुआ है। कहते हैं जब कपिल वस्तु के लिए शेर करने जा रहे थे तो पहला दृश्य देखा था एक वर्द यानी कि एक बुढ़ा, जबकि इससे पहले गौतम बुद्ध तो एक ऐसे महल में रहा करते थे जहां पर जो इसके नौकर चाकर भी थे वो सारे युवा थे। तो गौतम बुद्ध ने कभी अपनी लाइफ पे अभी तक 28 या 29 साल की आयु में कभी किसी बूढ़े को देखा नहीं था। तो जब फर्स्ट टाइम देखा तो सोचा यार ये क्या है, वर्द यानी कि बुढ़ा। आगे चले तो उसे एक और व्यक्ति दिखाई दिया, रोगी। कौन था? रोगी जो बीमार पड़ा हुआ था। आगे चला तो तीसरा दृश्य और दिखाई दिया, एक लाश, मतलब कुछ लोग मृत व्यक्ति को लेकर जा रहे थे। और चौथा दृश्य दिया, दिखाई दिया, वो था एक सन्यासी जो हंसते हुए जा रहा था।
गौतम बुद्ध के दिमाग में हलचल सी मच गई तो उन्होंने अपने सारथी चन्ना को कहा कि हमारा थोड़ा कंतक रोको और पहले मुझे इन चार दृश्यों के बारे में बताओ। लेकिन शुद्धोधन ने अपने जितने भी दरबार में थे, उन सभी को एक बात कह रखी थी कि कोई भी सिद्धार्थ यानी गौतम बुद्ध को ऐसी कोई बात नहीं बताएगा जिसकी वजह से गौतम बुद्ध को दुख हो। मतलब है, गौतम बुद्ध को पता ही नहीं चलना चाहिए कि ज़िंदगी में दुख नाम का कुछ होता है क्या। लेकिन कहते हैं कि चन्ना ने सारे राज खोल दिए। चन्ना ने कहा कि आपने जो पहला दृश्य देखा था, वृद्ध बूढ़ा, वो प्रत्येक व्यक्ति के जीवन का एक भाग है। तो सिद्धार्थ यानी गौतम बुद्ध ने कहा, चन्ना से क्या मैं भी बूढ़ा होऊँगा? कहा, बिल्कुल, थांके कहीं छाप है। तो दूसरा दृश्य देखा इन्होंने, रोगी। तो चन्ना से कहा कि ये दूसरा दृश्य क्या है रोगी? तो कहा कि इस दुनिया में जो व्यक्ति है वो स्वयं एक बार ज़रूर बीमार होता है, रोगी होता ही होता है। चलो कहा ठीक है। तो वो कहा ये तीसरा दृश्य जो लाश एक मृत है ये, तो चन्ना ने कहा यही है जीवन का अंतिम सत्य, मतलब जिसने जन्म लिया है उसकी मृत्यु तय है। तो गौतम बुद्ध ने सोचा क्या मेरी भी मृत्यु होगी? तो चन्ना ने कहा बिल्कुल होगी, जब इस दुनिया में जितने भी मनुष्यों ने जन्म लिया है उसकी मृत्यु निश्चित है, तो आपकी भी होगी। तो गौतम बुद्ध ने कहा कि ये चौथा दृश्य जो संन्यासी है ये कौन है? तो चन्ना ने कहा ये ऐसा व्यक्ति है जिसका ना तो शारीरिक ना सांसारिक जीवन से कोई लेना देना नहीं है, ये स्वयं मांग कर खाता है और अपना जीवन मस्ती से गुजारता है, बस चले ही जाता है एक स्थान से दूसरे स्थान। गौतम बुद्ध ने कहा ये जा कहाँ रहा है? तो कहा कि ये महाज्ञान की प्राप्ति के लिए, मोक्ष की प्राप्ति के लिए। गौतम बुद्ध ने एक बार तो सोचा कि इन चार दृश्यों में से एक दृश्य ऐसा है जिसमें दुख नाम का कोई शब्द नहीं है, वो है संन्यासी। बाकी वृद्ध, रोगी, लाश और संन्यासी। तो चन्ना ने जब ये गौतम बुद्ध को बातें बताई तो उसके बाद में गौतम बुद्ध अपने महल में आ गए। महल में तो आ गए, लेकिन दिमाग में वही चार दृश्य, वृद्ध, रोगी, लाश और संन्यासी। और आखिरकार में कहते हैं कि उनतीस वर्ष की आयु में, कब याद रखिएगा, उनतीस वर्ष की आयु में गौतम बुद्ध ने गृह त्याग किया। और गौतम बुद्ध द्वारा ये जो गृह त्याग की घटना है इसे क्या कहा जाता है, एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, महाभिनिष्क्रमण। और कहते हैं कि यहां से गए और अनोमा नदी के तट पर संन्यासी रूप धारण किया। एक बात जरूर याद रखिए, गौतम बुद्ध ने बिना किसी को बताए आधी रात्रि को गृह त्याग किया था, याद रखिएगा। जबकि महावीर स्वामी जो जैन धर्म के हैं, उन्होंने अपने बड़े भाई से आज्ञा लेकर घर त्याग किया था, जबकि गौतम बुद्ध ने बिना किसी को बताए मध्य रात्रि को गृह त्याग किया और गृह त्याग की जो घटना है वो क्या कहलाई? महाभिनिष्क्रमण। क्लियर है यहाँ तक कि गौतम बुद्ध कपिल वस्तु की शेर के लिए गए, उसके बाद में इन्होंने गृह त्याग कर दिया। गृह त्याग की घटना महाभिनिष्क्रमण कहलाई। अनोमा नदी के तट पर इन्होंने क्या रूप धारण किया? संन्यासी रूप धारण किया। अब आपके एग्जाम के लिए गौतम बुद्ध से रिलेटेड कुछ स्थान हैं, जैसे एक तो है वैशाली, एक है राजगृह, एक है उर्वेला यानी कि बोध गया, एक है सारनाथ और एक है कुशीनगर। सारे स्थान एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट। देखिएगा, गौतम बुद्ध अनोमा नदी के तट पर गए, वहां पर संन्यासी रूप धारण किया और वहां से चले वैशाली। वैशाली वर्तमान में कहां पर है? तो याद रखिएगा बिहार में। वहां पर एक व्यक्ति से मुलाकात हुई जिनका नाम था आलार कलाम, और यही आलार कलाम सिद्धार्थ के प्रथम गुरु बने थे। और सिद्धार्थ ने इनसे कौन सी शिक्षा ग्रहण की? सांख्य दर्शन की। कई बार पूछा जाता है गौतम बुद्ध यानी सिद्धार्थ के प्रथम गुरु का नाम क्या है? याद रखिएगा आलार कलाम। मुलाकात वैशाली, वैशाली की लोकेशन बिहार, और इनसे कौन सी शिक्षा ग्रहण की? सांख्य दर्शन की। इसके बाद में आगे चले और बिहार के अंदर ही एक स्थान है राजगृह, यहां पर आए, यहां पर मुलाकात हुई रुद्रक रामपुत्र से, और रुद्रक रामपुत्र ही सिद्धार्थ के दूसरे गुरु बने और इनसे कौन सी शिक्षा ली? याद रखिएगा योग दर्शन की। उसके बाद में गौतम बुद्ध यानी कि जो सिद्धार्थ हैं वो उर्वेला यानी कि बोध गया नामक स्थान जो बिहार में है वहां पर गए और एक पिंपल वृक्ष के नीचे कठोर तपस्या में लगे। कहते हैं कि छह वर्षों की कठोर तपस्या के बाद, कितनी? छह वर्षों की कठोर तपस्या के बाद 35 वर्ष की आयु में वैशाख पूर्णिमा के दिन पिंपल वृक्ष के नीचे इनको महाज्ञान की प्राप्ति हुई। और ये जो महाज्ञान की प्राप्ति हुई है इस घटना को कहा जाता है, याद रखिएगा, निर्वाण या संबोधि। गृह त्याग की घटना क्या है? महाभिनिष्क्रमण। जबकि महाज्ञान की प्राप्ति की घटना क्या है? निर्वाण या संबोधि। तो यहां से कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है, गौतम बुद्ध को महाज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई? उर्वेला यानी बोध गया। ये स्थान है निरंजना नदी के किनारे, जिसका दूसरा नाम है पुनपुन नदी। कितनी वर्ष की? तो छह वर्ष की कठोर तपस्या की। कितनी आयु में? पैंतीस वर्ष की आयु में जाकर इनको क्या हुई? महाज्ञान की प्राप्ति। कब हुई थी? तो आज ही, यानी वैशाख पूर्णिमा। और किस वृक्ष के नीचे? याद रखिएगा पिंपल वृक्ष के नीचे। और इसी पिंपल वृक्ष को किसने काट दिया था? गौड़ वंश के एक शासक हैं जिसका नाम है संसाक। क्लियर। अब उसके बाद में, उसके बाद में एक स्थान है सारनाथ। आपको पूछा जाए गौतम बुद्ध, गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया था? तो याद रखिएगा सारनाथ के मृगदावन में। सारनाथ का प्राचीन नाम है ऋषिपत्तनम। तो कई बार ऐसे प्राचीन नाम भी आ सकता है कि गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया? तो ऋषिपत्तनम के मृगदावन में, यानी कि सारनाथ। और सारनाथ कहाँ पर है? यूपी में, याद रखिएगा। और ये जो प्रथम उपदेश देने की घटना है ना, इसे क्या कहा गया है? याद रखिएगा, धर्म चक्र प्रवर्तन। और आखिर में उत्तर प्रदेश के अंदर एक स्थान है कुशीनगर, यहाँ पर गौतम बुद्ध अपने शिष्य से मिलने गए थे सुबच, और उसके बाद में एक और शिष्य से मिले जिसका नाम है चुंद लोहार। कहते हैं कि चुंद लोहार ने गौतम बुद्ध को सुअर का मांस खिला दिया और गौतम बुद्ध का शरीर डाइजेस्ट नहीं कर पाया, इसीलिए अतिसार रोग होने की वजह से चौदह सौ तिरासी बीसी में कुशीनगर जो स्थान यूपी में है ना, यहाँ पर मृत्यु हो गई किसकी? गौतम बुद्ध की। और गौतम बुद्ध की ये जो मृत्यु है, इस घटना को कहा जाता है महापरिनिर्वाण। और इनकी मृत्यु भी किस दिन हुई? वैशाख पूर्णिमा। एक संयोगी समझिए कि इनका जन्म वैशाख पूर्णिमा को है, इनको महाज्ञान की प्राप्ति वैशाख पूर्णिमा को है, और इनकी मृत्यु भी कब है? वैशाख पूर्णिमा को। ये सारे स्थान एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट। मृत्यु कहाँ पर हुई, प्रथम उपदेश कहाँ दिया, इनको महाज्ञान की प्राप्ति कहाँ पर हुई, सेकंड गुरु कौन, प्रथम गुरु कौन, याद रखिए। और खासकर गृह त्याग की घटना महाभिनिष्क्रमण है, खास बात। और महाज्ञान की प्राप्ति की घटना क्या कहलाती है? तो याद रखिएगा निर्वाण या संबोधि। प्रथम उपदेश की घटना धर्म चक्र परिवर्तन, और इनकी मृत्यु है महापरिनिर्वाण। अब कुछ क्वेश्चन आपके लिए और हैं, वो है आपके गौतम बुद्ध और उनके शिष्यों से। जैसे आपको पूछा जाता है कि गौतम बुद्ध के प्रथम शिष्य कौन बने, तो याद रखिएगा तपस्सु वे भल्लुक। कौन बने? तपस्सु वे भल्लुक, शूद्र थे ये। प्रसिद्ध शिष्य कौन हुए गौतम बुद्ध के? तो याद रखिएगा आनंद वे उपाली। कौन थे? आनंद वे उपाली। इनकी प्रथम महिला शिष्या कौन बनी? तो याद रखिए महाप्रजापति गौतमी। वन लाइनर क्वेश्चन है डायरेक्ट। एक याद रखिए गौतम बुद्ध का एक डाकू शिष्य भी था, डाकू का नाम था अंगुलीमाल। ये कहाँ का डाकू था? तो याद रखिएगा कौशल का। इसके अलावा प्रसिद्ध शासक शिष्य कौन? तो बिंबिसार, प्रसन्नजीत, उदयिन और सम्राट अशोक। ये ऐसे शासक हुए हैं जो स्वयं किसके? गौतम बुद्ध के शिष्य हुआ करते थे, बौद्ध धर्म को फॉलो किया करते थे, याद रखिएगा। अब इसके अलावा बौद्ध धर्म से संबंधित और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जैसे ही गौतम बुद्ध की मृत्यु हुई तो कहते हैं कि बौद्ध धर्म में कुछ परिवर्तन करने के लिए हमेशा कोई ना कोई सम्मेलन बैठक हुआ करता था। आज तक इतिहास में बौद्ध धर्म के अंदर कितनी महासंगीति का आयोजन किया गया है? तो याद रखिएगा चार। कितनी? चार। प्रथम, द्वितीय, तृतीय बौद्ध संगीति और चतुर्थ बौद्ध संगीति। इनसे क्वेश्चन आते हैं पांच प्रकार के। एक तो ये बौद्ध संगीति का समय क्या है, कौन से स्थान पर हुई, उस समय अध्यक्षता किसने की, किस शासक के समय हुई और कार्य क्या हुआ। आइए एक एक को जानते हैं। देखिए, पहले तो प्रथम बौद्ध संगीति कब हुई थी? तो चार सौ तिरासी बीसी में। कहां पर हुई? तो राजगिरे के सप्तफर्णी गुफा में हुई। अध्यक्षता किसने की थी? महाकश्यप ने। और इस समय शासक कौन थे? तो अजात शत्रु, जो किस वंश के थे? हरियक वंश के। और प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन क्यों हुआ? क्योंकि इसके समय दो पिटक जोड़े गए थे, सूत पिटक जिसकी रचना आनंद द्वारा की गई और विनय पिटक जिसकी रचना उपाली द्वारा की गई। फिर है आपके द्वितीय बौद्ध संगीति का आयोजन कब हुआ? तो तीन सौ तिरासी बीसी में। कहां पर हुआ? वैशाली के अंदर। अध्यक्षता किसने की? तो सबकी मीर या सर्वे कामी। इस समय शासक कौन थे? तो कालाशोक। किस वंश के थे? शिशुनाग वंश के। और इसमें कार्य ये हुआ कि गौतम बुद्ध ने जो बौद्ध संघ बनाया था ना, उसका विभाजन हो गया था दो प्रकार से, एक तो स्थावर और एक महासंघिकी। पूछा जाए तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन तो दो सौ इक्यावन बीसी में कहां पर? पाटलिपुत्र। याद रखिए अध्यक्षता किसने की थी? तो मोगलीपुत्तिस ने, याद रखिएगा। और इस समय शासक कौन थे? सम्राट अशोक मौर्य वंश के। और तृतीय बौद्ध संगीति में हुआ क्या? तो तीसरा पिटक जोड़ा गया जिसका नाम क्या है? अधिधम पिटक। आप सभी जानते हैं बौद्ध धर्म में तीन पिटक हैं, सूत पिटक, विनय पिटक और अधिधम पिटक। और अधिधम पिटक की रचना किसने की थी? मोगलीपुत्तिस ने। उसके बाद में है चतुर्थ बौद्ध संगीति, जिसका आयोजन फर्स्ट शताब्दी में किया गया था। कहां पर? कुंडलवन कश्मीर में, जिसकी अध्यक्षता की थी वसुमित्र ने। उपाध्यक्ष कौन रे? अश्वघोष। याद रखिए एकमात्र ऐसी बौद्ध संगीति जिसके अंदर अध्यक्ष भी बनाया और उपाध्यक्ष भी बनाया। और इस समय शासक कौन थे? तो याद रखिएगा कनिष्क। ये किस वंश के थे? कुषाण वंश के। और इस समय क्या हुआ? तो बौद्ध धर्म का विभाजन कितने भागों में? दो। एक तो भाग हुआ हीनयान और दूसरा भाग हुआ महायान। जो कट्टरपंथी थे वो थे हीनयान, और जिन्होंने गौतम बुद्ध की शिक्षाओं को परिवर्तन के साथ में अपनाया वो थे महायान। ये है आपके बौद्ध महासंगीति। और एक क्वेश्चन आपको कमेंट करके बताना है कि बौद्ध धर्म के तीन रत्न कौन-कौन से हैं, ये आप कमेंट करके बताएंगे। तो ये पूरी कहानी थी आपकी किसकी? अब आप गौतम बुद्ध की मान लीजिए या फिर बौद्ध धर्म से रिलेटेड संपूर्ण कहानी आपके एग्जाम के लिए जो जो इंपॉर्टेंट बातें हैं वो। और एक खास बात याद रखिए, यहाँ पर कुछ बातें जैसे, जैसे यहाँ पर जब इनको महाज्ञान की प्राप्ति, प्राप्ति हुई थी तो उन्होंने याद रखिएगा सुजाता द्वारा बनी हुई खीर खाकर अपना क्या तोड़ा था? अनशन तोड़ा था। इन्होंने अपना प्रथम उपदेश सारनाथ में दिया, सर्वाधिक उपदेश श्रावस्ती में दिए थे, याद रखिएगा। इनके सर्वाधिक अनुयायी कहाँ के थे? तो कौशल के थे। कुछ और बातें भी हैं, ठीक है। तो ये थी आपके एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट। याद रखिए गौतम बुद्ध का पूरा जीवन परिचय और चार बौद्ध महासंगीति। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे अगले सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद।